जिन लोगों ने अभी तक इस channel को subscribe नहीं किया है, channel को subscribe करें, बेल आइकन दबाएं ताकि हमारे वीडियोस के अपडेट्स आपको समय समय पर मिलते रहें। ये आपका part 2 वीडियो है इस चैप्टर का। part 2 वीडियो में अब हम लोग आ चुके हैं समतल दर्पण द्वारा प्रतिबिंब का बनना। ठीक है, तो चलिए हम लोग इसको देखते हैं कि समतल दर्पण द्वारा प्रतिबिंब कैसा बनता है। तो चलिए हम सबसे पहले एक समतल दर्पण ले लेते हैं। ठीक है, अब देखिए एक आपका समतल दर्पण हो गया, इसको एक तरफ से क्या किए, कलई कर दिए, यानी कि एक तरह से इसकी रंगाई कर दिए। ठीक है, तो ये आपका बन गया ना समतल दर्पण। चलिए ये आपका क्या है, समतल दर्पण। ठीक है, समतल दर्पण। अब चलिए, अब हम लोग क्या करते हैं कि एक वस्तु यहाँ पे स्थित है। ठीक है, अब यहाँ से जो प्रकाश आ रही है, प्रकाश की किरण, उसको ले जाते हैं हम लोग। चलिए इसको एक रेखा ले लेते हैं इस तरह से। ठीक है, चलिए एक प्रकाश की किरण ऐसे आ रही है लंबवत, तो लंबवत जब आएगी, ये जब आपतित किरण लंबवत आती है तो क्या होती है, पुनः ये उसी डायरेक्शन में वापस लौट जाती है। ठीक है, वापस लौट जाती है। लेकिन हम लोग इसका एक आभासी ले लेंगे। जब लंबवत आती है तो क्या होती है कि पुनः उसी दिशा में लौट जाती है, लेकिन इसका एक आभासी किरण जो इधर पीछे की तरफ आएगा, दर्पण के पीछे, इस तरह से, समझ गए। उसी तरह अगर हम लोग बात करें कि एक किरण ले जाते हैं यहाँ से इस दिशा में, तो दर्पण से परावर्तन होगा, और परावर्तन के नियम के अनुसार क्या होगा, ये अपवर्तित हो जाएगी, परावर्तित हो जाएगी इधर की तरफ, देख रहे हो ना, परावर्तित हो गई, लेकिन इसका आभासी नीचे की तरफ जाएगा ना। चलिए इस तरह से, इस तरह से इस पर एक अभिलंब भी दे सकते हैं कि आपका अभिलंब होता है, याद है ना। और इसका आभासी जो होगा इधर नीचे की तरफ इस तरह से, देख रहे हैं। चलिए, तो यहाँ वस्तु था, प्रतिबिंब आपका यहाँ बन रहा है, दोनों के प्रतिच्छेद पर यहाँ प्रतिबिंब बन रहा है। तो ये प्रतिबिंब कैसा होगा, तो आपको पहले ही बता चुके हैं कि समतल दर्पण पे जो जो भी प्रतिबिंब बनता है वो कैसा बनता है, तो वो आभासी होता है और सीधा होता है। ठीक है, तो इसके थोड़े अगर हम लोग इसके गुण के बारे में बात करें, विशेषताओं की बात करें कि इसमें जो प्रतिबिंब बनता है कैसा बनता है, उसको देख लेते हैं। ठीक है, तो इसकी विशेषता के बारे में जान लेते हैं पहले। तो चलिए इसकी विशेषताएं देख लेते हैं। तो पहली विशेषता क्या है कि प्रतिबिंब जो होता है दर्पण के पीछे बनता है। देख रहे हैं ना, प्रतिबिंब क्या होगा, दर्पण के पीछे बना है। यहाँ प्रतिबिंब बन रहा है ना। चलिए इसको बिंदु दे देते हैं कुछ, इसको नाम देते हैं ए और इसको बी। ये वस्तु को दिखा रहे हैं, अभी प्रतिबिंब को दिखा रहे हैं। प्रतिबिंब का आकार वस्तु के आकार के बराबर होता है। प्रतिबिंब का आकार क्या होता है, वस्तु के आकार के बराबर होता है, है ना। प्रतिबिंब वस्तु की अपेक्षा सीधी होती है। ठीक है, वस्तु की अपेक्षा क्या होती है, सीधी होती है। और प्रतिबिंब पार्श्विक रूप से उल्टी होती है। कहने का मतलब समझिए बात को, जैसे मान लीजिए ये आपका दर्पण हो गया, ठीक है, और इसमें कोई हम लोग ए लेटर को लेकर समझते हैं आर है, और इधर ये आर किस तरह से बनेगा, तो ये आर इस तरह से बनेगा। ठीक है, यानी कि वस्तु की अपेक्षा, यानी कि इस तरह खड़ा है, ये भी इसी तरह खड़ा है, लेकिन पार्श्विक रूप से, यानी इसका है ना पार्श्विक स्थान बदल गया, इस तरह से ये घूम गया है, बस घूम गया है ना। तो ये वस्तु की अपेक्षा सीधा है, लेकिन पार्श्विक रूप से क्या होता है, उल्टा होता है, है ना। चलिए, तो यहाँ से प्रतिबिंब वस्तु की अपेक्षा सीधा होता है, लेकिन पार्श्विक रूप से उल्टा होता है। प्रतिबिंब आभासी होगा, जाहिर सी बात है कि वो सीधा होगा तो आभासी ही प्रतिबिंब दिखेगा, या फिर यह देख रहे हैं डॉटेड है ना, पीछे की तरफ बना है, यानी वो आभासी ही होगा। पीछे की तरफ बनने का मतलब आभासी ही होगा। और इस पे पर्दे पे प्राप्त नहीं कर सकते, इसे पर्दे पे प्राप्त नहीं किया जा सकता, जैसे कि पहले आपको बताया है। प्रतिबिंब दर्पण से उतना ही पीछे बनता है जितना वस्तु दर्पण के आगे रहती है। कहने का मतलब जितना पे वस्तु रहेगा, अगर वस्तु यहाँ है तो प्रतिबिंब थोड़ा और नीचे बनेगा, ठीक है। तो यानी कि प्रतिबिंब दूरी, यहाँ अगर इसको कोई बिंदु दे दे ओ, तो यहाँ से ओ ए की दूरी ओ बी की दूरी क्या होगी, बराबर होगी, ठीक है, समतल दर्पण में। जैसे आप ये सब चीज़ गुण जो है आप घर वाले शीशे में भी देख सकते हैं। आप जब खड़े होंगे, आप अभी भी आप, आप इस वीडियो को देख लेने के बाद आप जाके खड़े हो सकते हैं शीशे के सामने और वहाँ देख सकते हैं कि जितना दूरी पे आप खड़े खड़ा होइएगा वैसा ही वहाँ प्रतिबिंब आपको दिखाई देगा, है ना। अगर ज़्यादा दूरी पे खड़े होंगे तो उतना ही दूरी पे अंदर की तरफ प्रतिबिंब आपको दिखाई देगा, पीछे की तरफ लगेगा उतना ही दूरी पे आप खड़े हैं और अंदर भी उतना ही दूरी पे प्रतिबिंब बनेगा, ठीक है। और आकार भी उसी के ऊपर निर्भर करता है। और आप लेटर्स को भी लेके ऐसे देख सकते हो, उसमें उल्टा इस तरह से बनता है, ठीक है। तो पार्श्विक रूप से उल्टा होता है, लेकिन वस्तु की अपेक्षा क्या होता है, सीधा होता है, ठीक है। क्लियर हो गया इसकी विशेषताएं। चलिए अब आगे देखते हैं इसमें। अगली बात करते हैं हम लोग गोलीय दर्पण के बारे में, यानी कि स्फेरिकल मिरर के बारे में, ठीक है। स्फेरिकल मिरर क्या होता है, स्फेरिकल मिरर के बारे में चर्चा करते हैं हम लोग। चलिए, तो स्फेरिकल मिरर क्या होता है, तो गोलीय दर्पण उस दर्पण को कहते हैं जिसका परावर्तक सतह किसी खोखले गोले का एक भाग हो, ठीक है। वो क्या होना चाहिए, किसी खोखले गोले का एक भाग होना चाहिए। जैसे अगर हम एक खोखले गोले की बात करें तो ये आपका एक खोखला गोला का रूप बना दे रहा है, ठीक है। ये देख रहे हैं ना, एक गोला हो गया, ठीक है। चलिए, ये गोला है, ठीक है, और उसका एक भाग ही क्या कहलाता है, गोलीय दर्पण। इसमें अगर कोई भी एक हिस्सा लेंगे, खोखले गोला का मतलब समझ रहे हैं ना, वो पूरी तरह से वृत्त नहीं है, गोला का आकार का होना चाहिए, ठीक है। अब देखिए, इस गोले का कोई भी एक भाग लीजिएगा। असल में आप देखे होंगे दर्पण, अगर देखे होंगे तो दर्पण देखते हैं ना, शीशा, आप समतल दर्पण देखे हैं, ठीक है। उसी तरह से जैसे आप देखेंगे, आप देखे ही होंगे सब गोलीय दर्पण होते हैं, अवतल और उत्तल दर्पण के बारे में हम चर्चा कर रहे हैं इसमें। तो आप देखे भी होंगे और नहीं देखे होंगे तो जान लीजिए कि उसका सतह जो होता है, जैसे चम्मच होता है ना, चम्मच है ना, तो ये वाला डंटी हटा दिया जाए तो इसी आकार का होता है, इसी तरह से ये शीशा रहता है, ठीक है। और इसी तरह से होता है, जैसे अगर बात करें ना, अगर आम भाषा में आप बात करें कि जैसे एक प्लेट होता है ना, प्लेट अंदर से धंसा हुआ रहता है, ठीक है, उसी आकार का रहता है, ठीक है। तो इसमें क्या होता है इसके बारे में समझते हैं, ठीक है। तो गोलीय दर्पण आप समझ गए परिभाषा कि गोलीय दर्पण उस दर्पण को कहते हैं जिसका परावर्तक सतह किसी खोखले गोले का एक भाग होता है, ठीक है। अब देखिए इस कांच के एक टुकड़े को, यानी कोई किसी भी हिस्से को, ठीक है, तो किसी भी हिस्से को अगर आप बाहर से रजित कर दीजिएगा, यानी कलई कर दीजिएगा, बाहर से रंगाई कर देंगे इस तरह से, ठीक है। तो बाहर से रंगाई करते ही जो दर्पण कहलाएगा ये बन जाएगा अवतल दर्पण। क्या होगा? अवतल दर्पण, ठीक है, अवतल दर्पण इसको कहेंगे, ठीक है। और अंदर से, अंदर से रजित कर दीजिएगा, यानी अंदर से रंगाई कर दीजिएगा इसका, तो वो आपका हो जाएगा उत्तल, उत्तल दर्पण, ठीक है। बाहर से अगर रजित कर देंगे, बाहर से रंगाई कर देंगे तो ये अवतल दर्पण बन जाएगा, और अंदर से कर देने पे उत्तल दर्पण बन जाता है, ठीक है। अंग्रेजी में इसको अवतल को कहा जाता है concave, concave mirror, concave mirror, और उत्तल क्या होता है? कन्वेक्स मिरर, ठीक है, कन्वेक्स मिरर। क्लियर हुआ? चलिए, तो यहाँ से अगर बाहर से रजित करने पे अवतल बन जाएगा और अंदर से रजित करने पे उत्तल बन जाएगा। अब देखिए इसमें क्या होता है, तो इसमें जो ये आप दर्पण देख रहे हैं, ये आपको समझ में आ गया अवतल और उत्तल, और इसका जो मध्य बिंदु होता है, ठीक है, गोलीय दर्पण का जो मध्य बिंदु होता है, जैसे एक एक गोलीय दर्पण हुआ ना, एक अवतल हुआ और एक उत्तल हुआ, तो इस दर्पण का, इस गोलीय दर्पण यानी अवतल का जो मध्य बिंदु होगा, इसको इसका ध्रुव कहते हैं, इसको पोल कहते हैं। पी से सूचित करेंगे और इसको ऐसे क्या कहेंगे, ध्रुव कहा जाता है, ठीक है, ध्रुव कहते हैं। किसके केंद्र को? तो गोलीय दर्पण के केंद्र को। इधर भी इस दर्पण के केंद्र को क्या कहेंगे, ध्रुव कहेंगे। इधर भी ध्रुव होगा ऐसे, इसको भी पी से सूचित कर सकते हैं, ये भी ध्रुव यानी कि पोल कहलाएंगे दोनों, ठीक है, इधर भी ध्रुव और इधर भी ध्रुव। अब देखिए दूसरा बात करते हैं इसके केंद्र को। तो जानते हैं कि गोले का केंद्र होता है ना, तो ये, ये गोलीय दर्पण जिस गोले का भाग होता है उसके केंद्र को क्या कहते हैं हम लोग, वक्रता केंद्र कहते हैं। क्या कहते हैं? वक्रता केंद्र कहते हैं। यानी कि इसका जो केंद्र होगा वही वक्रता केंद्र होगा, सी, यानी इसको क्या कहेंगे, वक्रता, वक्रता केंद्र, यहाँ लिख देते हैं वक्रता केंद्र, ठीक है, वक्रता केंद्र कहा जाता है। वक्रता केंद्र को अंग्रेजी में यहाँ लिख देते हैं साइड में, यहाँ ये लिख देते हैं centre of curvature, centre of curvature कहा जाता है, ठीक है। इसको वक्रता केंद्र यानी सेंटर ऑफ कर्वेचर, यानी कि गोलीय दर्पण जिस गोले का भाग होता है, ये गोला, ये गोला है ना, ये इसका एक गोलीय दर्पण जो भाग होता है, इसका जो केंद्र होता है, इस गोले का जो केंद्र होगा वो गोलीय दर्पण का क्या कहलाता है, वक्रता केंद्र कहलाता है। यानी ये जो सी देख रहे हैं, सी से सूचित करते हैं वक्रता केंद्र को कैपिटल सी से, और अंग्रेजी में इसको सेंटर ऑफ कर्वेचर कहते हैं। अब बात करें वक्रता त्रिज्या की, तो वक्रता त्रिज्या की बात करें तो इस गोलीय दर्पण की जो त्रिज्या होगी, यानी कि यहाँ से यहाँ तक के त्रिज्या होगा ना, ये गोल है ना, तो जो ये गोले का भाग होगा, यानी गोलीय दर्पण जिस गोले का भाग होगा, ये जो गोला देख रहे हैं, और इसकी जो त्रिज्या होगी, गोले की जो त्रिज्या होगी वही क्या कहलाती है, वक्रता त्रिज्या कहलाती है। इसे आर से सूचित करते हैं, तो क्या बोलते हैं, वक्रता सॉरी वक्रता त्रिज्या, वक्रता त्रिज्या। अंग्रेजी में क्या कहेंगे? रेडियस, रेडियस ऑफ कर्वेचर, कर्वेचर, समझ गए? वक्रता त्रिज्या कहते हैं, समझ गए? तो यहाँ से वक्रता त्रिज्या समझ गए। अब देखिए प्रधान अक्ष, एक बात आती है प्रधान अक्ष या मुख्य अक्ष की। तो मुख्य अक्ष क्या होता है कि ये वक्रता केंद्र और ध्रुव को मिलाने वाली जो एक रेखा होती है उस सरल रेखा को हम लोग प्रधान अक्ष या मुख्य अक्ष के नाम से जानते हैं, ठीक है। यानी कि ये ऐसे ऐसे इन दोनों को इनसे किसको, इन दोनों को मिलाने वाली जो रेखा होती है इसे क्या कहते हैं? प्रधान अक्ष कहते हैं या मुख्य अक्ष। इसको क्या कहते हैं? प्रधान अक्ष या मुख्य अक्ष, मुख्य अक्ष यानी कि प्रिंसिपल एक्सिस, प्रिंसिपल एक्सिस। चलिए तो ये सब समझ गए सबके बारे में। तो चलिए इसको परिभाषा से भी आपको डिफाइन करके बता दे रहे हैं। तो जैसे ध्रुव का परिभा, ध्रुव के बारे में बताए थे, तो ध्रुव की परिभाषा लिख सकते हैं आप कि गोलीय दर्पण के मध्य बिंदु को दर्पण, दर्पण का ध्रुव कहते हैं, है ना। गोलीय दर्पण के, तो गोलीय दर्पण ये है ना आपका अवतल है और एक इधर है। तो देखिए ये टोटल गोला है और ये जो है गोलीय दर्पण है, दो अवतल और उत्तल, ठीक है। तो इसका जो केंद्र होगा उसी को क्या कहते हैं, इसका जो केंद्र देख रहे हैं यही ना होगा केंद्र, तो इसको क्या कहते हैं, ध्रुव कहते हैं, ठीक। उसके बाद आता है वक्रता केंद्र। तो वक्रता केंद्र क्या होता है, तो गोलीय दर्पण का जि, गोलीय दर्पण जिस गोले का भाग होता है, यानी ये जो दर्पण है इस पूरे गोले का एक भाग है और इस गोले की जो त्रिज्या है वही वक्रता केंद्र कहलाती है इस दर्पण के लिए, इसके लिए भी और इसके लिए भी। इसके लिए वक्रता केंद्र ये होगा और इसके लिए भी वक्रता केंद्र ये होगा, ठीक है। ये वक्रता केंद्र आर से सूचित करते हैं, सॉरी सी से सूचित करते हैं, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं वक्रता त्रिज्या। तो वक्रता त्रिज्या यानी रेडियस ऑफ कर्वेचर। तो गोलीय दर्पण जिस गोले का भाग होता है, ये गोलीय दर्पण जो है, ये अवतल और उत्तल जो दर्पण देख रहे हैं, इस क्या है, तो इस गोले का एक भाग है, एक हिस्सा है ना। तो इसकी जो त्रिज्या होगी, किसकी, इस गोले की जो त्रिज्या होगी वही दर्पण की भी वक्रता त्रिज्या कहलाएगी, ठीक है। दर्पण की भी क्या कहलाती है, वक्रता त्रिज्या कहलाती है, मतलब अवतल दर्पण के लिए भी और उत्तल दर्पण के लिए भी। तो जो यहाँ से ये त्रिज्या होगी, ये सी से पी की बीच की दूरी भी तो इसकी क्या होगी, वक्रता त्रिज्या ही ना होगी, समझ रहे हैं ना बात को। यहाँ से भी यहाँ तक की दूरी वक्रता त्रिज्या ही ना होगी। चलिए प्रधान अक्ष या मुख्य अक्ष। तो गोलीय दर्पण के ध्रुव से वक्रता केंद्र को मिलाने वाली सरल रेखा को प्रधान अक्ष या मुख्य अक्ष कहते हैं। वक्रता केंद्र से ध्रुव को मिलाने वाली रेखा, सरल रेखा को क्या कहते हैं, प्रधान अक्ष कहते हैं, समझ गए। अब चलिए इसको अलग अलग हम चित्र बना के इसको आगे समझते हैं, ठीक है। चलिए तो हम लोग अभी दो दर्पण देखे, अवतल और उत्तल, तो दोनों का हम लोग अलग अलग आरेख बना के देखते हैं। चलिए एक हो गया, एक ये दूसरा। चलिए।
ठीक है, चलिए हम लोग देखते हैं अवतल और उत्तल के बारे में इसमें थोड़ा। ये हम लोग इसको मोड़ देते हैं ना थोड़ा सा। चलिए हो गया ये, फाइनली ये बन गया। उधर भी इस, इसमें सॉरी इधर भी बनाना होगा आपको, सॉरी एक मिनट इसको क्लियर। चलिए ये बन गया। अब देखिए, अब आपको अभी बताए थे, अभी बताए थे ना कि अवतल दर्पण में क्या होता है कि बाहर की तरफ से कलई कर देने पे अवतल बन जाता है और अंदर की तरफ से कलई करने पे उत्तल। तो इसमें हमको इधर से ये लेना होगा, इधर से ये घुमाना होगा। एक मिनट, इस तरह से होना चाहिए था, हम गलती से दोनों में एक ही जैसा कर दिए थे। चलिए इसको समझते हैं हम लोग। अब देखिए ये अंदर से ये रंजित कर दिए, कलई कर दिए, तो अंदर से जब कलई कर दिए तो ये कौन सा दर्पण बन गया, उत्तल दर्पण। ठीक है, ये क्या है आपका उत्तल दर्पण है। और ये बाहर से कर दिए तो ये क्या बन गया, अवतल ना, अवतल दर्पण, यानी कि इसको कनकेव, कनकेव मिरर है ना। और ये आपका क्या होगा, कन्वेक्स मिरर, ये कन्वेक्स मिरर कहलाएगा। समझ गए। चलिए अब आप देखें तो इसमें ध्यान होना चाहिए आपको कि इसको कहते हैं ध्रुव, ये इसको कहते हैं ध्रुव, समझ रहे हैं ना। और ये प्रधान अक्ष इसमें भी है, ये भी प्रधान अक्ष है। अब इसमें याद रखेंगे कि इधर आपका क्या था, वक्रता केंद्र, और इसमें क्या था, इधर था वक्रता केंद्र। दोनों को अलग अलग कर लिए, ठीक है। यानी कि अवतल दर्पण में बाएं तरफ होता है और उत्तल दर्पण में क्या होता है, दाहिने तरफ होता है, ये याद रखिएगा, ठीक है। ये क्लियर रखिएगा आप लोग अपने मन में, ठीक है। आगे देखते हैं इसमें। चलिए तो अब इसमें हम लोग बात करेंगे फोकस के बारे में। तो फोकस को समझते हैं। चलिए फोकस पहले देखते हैं, फोकस क्या होता है, उसके बाद हम लोग फोकस दूरी के बारे में चर्चा करेंगे। चलिए तो हम लोग पहले उत्तल दर्पण में देखते हैं, फिर अवतल दर्पण में देखते हैं। तो आपको पता है कि इसमें जो एक प्रकाश की किरण हम लेते हैं वो क्या होती है, सॉरी एक मिनट, एक प्रकाश की किरण ले रहे हैं हम लोग, यह है प्रकाश की किरण है, ये टकराया और टकराने के बाद ये आपतित किरण हुई ना, टकराने के बाद ये क्या होगा, क्योंकि इसका सतह इधर है तो उधर मुड़ जाएगी ये किरण। चलिए ये किरण उधर मुड़ गई, यानी कि ये यहाँ से आया और ये इधर की तरफ चली गई, लेकिन इसका आभास होगा कि ये किरण इधर से गमन कर रही है और इसी बिंदु को क्या कहते हैं, फोकस कहते हैं, जिसको एफ से सूचित किया जाता है। क्या कहते हैं इसको, फोकस कहते हैं, है ना। या फिर कोई प्रकाश की किरण हम लोग इधर से भी ले जा सकते हैं ऐसे, ये आई प्रकाश की किरण टकराई और टकरा के क्या हुआ, इधर की तरफ चली गई, मतलब परावर्तित हो गई, ठीक है। यानी ये आपतित किरण होगा, ये परावर्तन इधर इसका इधर हो गया, लेकिन इसका आभास होगा कि यहाँ से ये डॉटेड यहाँ पे आ रही है, मतलब किरण वास्तव में नहीं आएगी, आती हुई प्रतीत होती है। तो यहाँ से इसका परिभाषा लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं हम लोग परिभाषा में, किसी उत्तल दर्पण का फोकस, यहाँ लिख सकते हैं किसी उत्तल दर्पण का फोकस उसके मुख्य अक्ष पर वह बिंदु है, मुख्य अक्ष यही ना, मुख्य अक्ष पर वह बिंदु है जहाँ से मुख्य अक्ष के समांतर आती किरणें, मुख्य अक्ष के आती समांतर आती किरणें, देखिए ये मुख्य अक्ष हो गया, इसके समांतर ये किरण आ रही है, दर्पण से परावर्तन के बाद आती हुई प्रतीत होती है। दर्पण से परावर्तन के बाद ये तो इधर चली गई, लेकिन इधर आती हुई प्रतीत हुई है, तो इसी बिंदु को क्या कहते हैं, फोकस कहते हैं, ठीक है। उसी तरह उत्तल दर्पण की बात करें तो इसमें भी प्रकाश की किरण ले गए हम लोग ऐसे, और ये टकराया, और ये टकरा के वास्तव में क्या आएंगी, यहाँ पे मिलेंगी ना, देख रहे हैं ना। उसी तरह ये दूसरी किरण हम लोग इधर ले जा रहे हैं, और ये क्या होगा, फिर यहाँ से टकरा के क्या होगा, परावर्तित होकर इधर आएगी ना। तो जिस बिंदु पे ये टकरा रही है इसी बिंदु को क्या कहेंगे, फोकस कहेंगे, ठीक है, इसको फोकस कहेंगे। यानी एक आपतित किरण हुई, ये परावर्तित किरण हुई, आपतित किरण हुई, परावर्तित किरण हुई। तो इसका भी परिभाषा इसी तरह लिख सकते हैं, बस इसमें आती हुई प्रतीत होती थी और यहाँ वास्तव में आती है। तो इसका परिभाषा हो जाएगा किसी अवतल दर्पण का फोकस उसके मुख्य अक्ष पर वह बिंदु है, ठीक है। तो मुख्य अक्ष ये रहा, इस पर कौन सा बिंदु है, जहाँ मुख्य अक्ष के समांतर आती किरणें दर्पण से परावर्तन के बाद मिलती है। तो मुख्य अक्ष के समांतर ये किरण आ रही है ना, आपतित किरण, ये दर्पण से परावर्तन के बाद मिलती है, इसी बिंदु को क्या कहते हैं, फोकस कहते हैं, ठीक है। समझ गया फोकस क्या होता है। अब बात करते हैं हम लोग फोकस दूरी के बारे में। तो देखिए फोकस दूरी क्या होता है कि ये जो फोकस देख रहे हैं किसी के लिए, दर्पण अवतल हो या उत्तल हो, दोनों के लिए हम लोग बात करें, उत्तल हो या अवतल, दोनों में से कोई भी हो, तो दोनों के लिए फोकस सेम ही होता है। फोकस क्या होता है, तो फोकस दूरी जो होती है, आपको फोकस तो पता चल चुका है पहले ना, फोकस दूरी जो होती है वो क्या होती है, तो फोकस और ध्रुव के बीच की दूरी, ध्रुव ये रहा ना, पी और एफ के बीच की जो दूरी होती है उसे फोकस दूरी कहते हैं। तो यहाँ ऐसे लिख सकते हैं इसका परिभाषा कि फोकस से दर्पण के ध्रुव की दूरी जो होती है फोकस दूरी कहलाती है, फोकल लेंथ कहलाती है, ठीक है। और इसे किसे सूचित करते हैं, छोटा एफ से, यानी कि यहाँ से यहाँ तक की दूरी छोटा एफ से सूचित किया जाएगा, यहाँ भी और यहाँ भी, ये छोटा एफ से, समझ गए। चलिए अब इसमें हम लोग आगे बढ़ते हैं। चलिए अगला टॉपिक हम लोग देखते हैं कि गोलीय दर्पण की जो फोकस दूरी होती है और उसकी जो वक्रता त्रिज्या होती है इसमें क्या संबंध है, ठीक है। तो इसको परिभाषित हम लोग करेंगे इसमें। चलिए तो सबसे पहले हम लोग एक दर्पण ले लेते हैं, गोलीय दर्पण कोई भी अवतल या उत्तल ले लेते हैं और फिर उसको परिभाषित किया जाएगा। चलिए हम लोग एक ले लिए, ठीक है, ये एक आपका प्रधान अक्ष हो गया ना। चलिए ये हम लोग ले लेते हैं अवतल दर्पण, ठीक है, ये अवतल दर्पण है ना आपका। चलिए अवतल दर्पण ले लिए, ठीक। अवतल दर्पण के ये आपका ध्रुव हो गया पी, पी क्या है, ध्रुव है, और इस, इसमें जो आने वाली किरण है वो आपतित किरण को मान लेते हैं। चलिए इसमें और भी बिंदु आपको दिखाना होगा, इसमें दिखा देते हैं, ये सी है और यहाँ पे है आपका एफ यानी फोकस, समझ ना। तो आपको ये पता है कि प्रकाश की किरण ऐसे आ रही है, आपतित किरण ऐसे आ रही है। चलिए ये आपतित किरण हुई, आपतित किरण का नाम कुछ दे सकते हैं ए बी, ठीक है। चलिए ए बी आपतित किरण है और ये परावर्तित होकर कहाँ से जाएगी, तो ये परावर्तन के बाद कहाँ से जाती है, हमेशा फोकस से ही जाती है, तो ये फोकस से चली जाएगी। चलिए फोकस से चली गई किरण, चलिए ये फोकस से किरण निकल गया। अब देखिए एक अगर बात करेंगे तो एक और किरण होती है, है ना, अभिलंब आपको पता है ना, ये आपतन कोण है, ये आप सॉरी आपतित किरण है, ये परावर्तित किरण है, और बीच में एक जो होता है अभिलंब होता है। तो अभिलंब जो होता है ये यहाँ वक्रता केंद्र से होकर जाएगा, सेंटर ऑफ कर्वेचर से होकर जाएगा इस तरह से, ठीक है। चलिए डॉटेड होगा ना, चलिए इसको डॉटेड खींचना होगा आपको, ठीक है, ये आपका डॉटेड होगा इस तरह से, समझिए ये आपका खींच दिया ना। चलिए तो देखिए ये अभिलंब है, ये क्या है, अभिलंब है। आगे चल के हम लोग देखेंगे कि वक्रता केंद्र से, वक्रता केंद्र की दिशा में जो कोई प्रकाश की किरण होती है वो वापस पुनः उसी रास्ते में लौट आती है। उसी रास्ते में लौट आने का मतलब क्या है कि लगभग इस पे अभिलंब होगा, परपेंडिकुलर होगा, तभी ना उसी रास्ते में वापस लौट आती है। तो इसको आगे देखा जाएगा, बस ये जान लीजिए ये डॉटेड हम लोग यहाँ से यहाँ तक ये जो खींचे हैं ये क्या है आपका अभिलंब है, ठीक। चलिए ये आपतित किरण, ये परावर्तित किरण और ये क्या है, अभिलंब है, ठीक है। तो आपको पता है, यहाँ लिख देते हैं, नाम दे देते हैं यहाँ, ए बी जो है, ए बी एक आपतित किरण है, आपतित किरण है, ठीक है। और यहाँ जो बी एफ है, बी एफ एक परावर्तित किरण है, ठीक है, परावर्तित किरण है। चलिए बी एफ एक परावर्तित किरण है और सी ए सी बी अभिलंब है, सी बी क्या है, अभिलंब है। चलिए इतना क्लियर हुआ। चलिए आपको पता है परावर्तन के, परावर्तन के दूसरे नियम से, दूसरे नियम से, परावर्तन के दूसरे नियम से आपको पता है कि ये आपतन कोण यानी एंगल आई जो होगा एंगल आर के बराबर होता है। क्या होता है, एंगल आई बराबर एंगल आर होता है ना, आपतन कोण परावर्तन कोण के बराबर, यानी कि यहाँ से आपको पता चलेगा कि एंगल ए बी सी जो होगा, ए बी सी देख रहे हैं ना, ए बी सी किसके बराबर होगा, तो ये बराबर होगा C angle C B F के, यानी आई एंगल आर के बराबर होगा। क्लियर है। अब देखिए ये जो किरण ए बी खींची गई है, ए बी, ये प्रधान अक्ष के समांतर है तभी तो फोकस से होके जा रही है ना, यानी सीपी के समांतर है। आपको, आपके पास ये पहले से दिया है कि ये इसके समांतर है तभी ना फोकस से होके जा रही है। चलिए ये समांतर है तो समांतर है तो यहाँ से हम लिख सकते हैं कि angle A B C, angle A B C बराबर हो जाएगा एंगल बी सी एफ के, बी सी एफ के, यानी अगर ये आई है तो ये भी एंगल आई ही हो जाएगा, है ना। ये कैसे होगा, तो एकांतर कोण से होता है ना, जब वो समांतर है तो एकांतर कोण से ये बराबर हो जाएगा, ये कोण इस कोण के बराबर एकांतर कोण से, यानी ये आई है तो ये भी आई हो जाएगा। इसलिए, इसलिए एंगल बी सी एफ बराबर हो जाएगा एंगल सी बी एफ। ऐसा क्यों हो रहा है, तो देखिए A B C A B C ये बराबर है ना, तो ये दोनों तो आपस में बराबर होंगे ना। चलिए यानी यहाँ वाले कोण ये दोनों बराबर हो गए। अब देखिए इसके बाद हम लोग यहीं पे इसको बना देते हैं, ठीक है। चलिए अगर ये दो कोण बना दिए, बराबर दिखा दिए, तो हम लोग कह सकते हैं कि त्रिभुज सी एफ बी एक समद्विबाहु त्रिभुज है, समद्विबाहु त्रिभुज है, ठीक है, समद्विबाहु त्रिभुज है। तो समद्विबाहु त्रिभुज के दो भुजा बराबर होती है ना। चलिए यानी कि यहाँ से ये ये वाला और ये वाला बराबर हो जाएगा, यानी यहाँ से आप लिख सकते हैं कि सी एफ बराबर हो जाएगा एफ बी। देखिए अब एफ और अगर हम बी और पी की बात करें तो देखिए एक्चुअल में होता क्या है, सी से पी की दूरी जो देख रहे हैं और सी से बी की दूरी देख रहे हैं वक्रता त्रिज्या है। और अगर ये फोकस की बात करें तो ये जो है यहाँ बी और पी को अगर हम लोग इसको इस आपतित किरण को, ये आपको तो फिगर बनाए हैं दिखाने के लिए इस तरह से, और इस आपतित किरण को हम एकदम यहाँ से ले जाएं, यानी कि प्रधान अक्ष के समांतर ही है, बहुत नज़दीक से ले जाएं, तो लगभग बी और पी क्या होंगे, एक दूसरे के निकट होंगे ना। यहाँ लिख सकते हैं कि यदि बी और पी एकदम है ना एक दूसरे के बहुत ही निकट हो, एक दूसरे के दूसरे के बहुत ही निकट हो, बहुत ही निकट हो, बहुत ही निकट हो, अच्छा बहुत ही निकट हो तो क्या होगा, तो बहुत ही निकट होने का मतलब आपतित किरण एकदम इसके पास से जाए, ठीक है, तो दिखेगा नहीं ना फिगर आपको, इसलिए हम ये थोड़ा ऐसे बना है। तो बहुत ही निकट होगा तो आप देख सकते हैं कि ये वाला यानी कि ये जो एफ बी है ये बराबर हो जाएगा एफ पी के, है ना। तो एफ बी जो होगा एफ पी के बराबर होगा, यानी आप दिखा सकते हैं यहाँ से एफ बी एफ पी के बराबर होगा, तो यहाँ से आप लिख सकते हैं कि नहीं, है ना। यहाँ देख रहे हैं ना ऊपर जो दिया है यहाँ सी एफ बराबर क्या दिया है, एफ बी, और एफ बी बराबर क्या दिया है, एफ बी जो होगा एफ पी के बराबर, सॉरी यहाँ एफ पी होगा आपका, चलिए एफ पी के बराबर है, यानी ये भुजा इस भुजा के बराबर और ये इसके बराबर, यानी ये दोनों आपस में बराबर, इसलिए आप लिख सकते हैं कि सी एफ बराबर एफ पी, समझ रहे ना, सी एफ बराबर एफ पी, ये आपस में बराबर हो गया। अर्थात ये अगर सी एफ बराबर एफ पी हुआ तो एफ से इसकी दूरी फोकस दूरी, और ये टोटल क्या होता है आर यानी वक्रता त्रिज्या, है ना। तो यानी कि एफ जो है मध्य बिंदु हुआ ना सी एफ का, सी पी का, सी पी का क्या हुआ मध्य बिंदु, यानी कि ये जो दूरी होगी यहाँ से आप दिखा सकते हैं, ये जो दूरी होगा फोकस दूरी एफ, वो क्या होगा पूरे का आधा होगा, यानी वक्रता त्रिज्या का आधा होगा, क्योंकि एफ जो है मध्य बिंदु है ना, मध्य बिंदु है, यानी आप लिख सकते हैं यहाँ से जब मध्य बिंदु है तो नीचे यहाँ दिखा सकते हैं आप, एक मिनट थोड़ा जगह बना लेते हैं। चलिए अब यहाँ लिख देते हैं हम लोग, यहाँ से अब आप लिखा लिख सकते हैं ना कि सी एफ बराबर एफ पी, यानी ये दोनों बराबर होने का अर्थ है ये पूरे का आधा है, यानी सी पी का ये हाफ हुआ है, दोनों क्या है सी पी का आधा है, क्योंकि ये मध्य बिंदु हो जा रहा है एफ, एफ जो है सी पी का मध्य बिंदु है इसलिए पूरे का आधा होगा। तो सी एफ पी की बात करें, एफ पी की बात करें तो ये एफ है ना, फोकस दूरी है एफ है ना, और ये जो बात करें सी पी की बात करें तो सी पी क्या है वक्रता त्रिज्या यानी आर है, यानी यहाँ से एफ बराबर क्या हो जाएगा आर बाई टू, एफ बराबर क्या होगा आर बाई टू, यानी फोकस दूरी जो होता है वक्रता त्रिज्या की आधी होती है। तो ये दोनों दर्पण के लिए होता है, अवतल हो या उत्तल हो। तो यहाँ हम लोग इसमें इस प्रकार लिख सकते हैं कि दर्पण चाहे अवतल हो या उत्तल हो, यदि आप आपतन यदि आपतित बिंदु पर ध्रुव से वस्तु दूर ना हो, ठीक है, यानी आपतन बिंदु, आपतन बिंदु समझ रहे ना, आपतन बिंदु ध्रुव से बहुत दूर ना हो, समझ रहे ना, आपतन बिंदु क्या होना चाहिए, ध्रुव से बहुत दूर ना हो, यानी कि ये आपतन बिंदु, ये वाली बी जो बिंदु है ध्रुव से यानी पी से बहुत दूर ना हो, यानी कि ये रेखा बहुत ही नज़दीक से जा रही है, बहुत दूर ना हो, तो तो क्या होता है कि तो फोकस दूरी दर्पण के वक्रता त्रिज्या की आधी होती है, ठीक है, फोकस दूरी क्या होती है, वक्रता त्रिज्या की आधी होती है। बस कंडीशन आपको याद रखना है कि ये जो आपतन बिंदु है, आपतन बिंदु क्या है, जो आपतित किरण जिस बिंदु पर आती है ये आपतन आपतन बिंदु है, और ये क्या है आपका ध्रुव है, ये दोनों एकदम एक दूसरे के निकट हो उसके लिए कंडीशन होता है कि फोकस दूरी क्या होती है, वक्रता त्रिज्या की आधी होती है, उसके लिए कंडीशन है। यानी कि आप कह सकते हैं वक्रता त्रिज्या जो होती है फोकस दूरी की दो गुनी होती है। ये भी कह सकते हैं ना कि आर बराबर टू एफ। तो यहाँ से ये आपका परिभाषित हो गया, समझ गए। चलिए तो अब इसी के साथ इस वीडियो को एंड कर देते हैं। अगर हमारा चैनल आपको अच्छा लगता है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन दबा दे, और प्लीज़ आप लोग से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, सभी दोस्तों के पास शेयर करें, जितना ज़्यादा हो सके आप लोग शेयर करें, ठीक है। तो आपके दोस्तों को भी इससे फ़ायदा होगा कि सब सब लोग इससे पढ़ पाएंगे, और ऐसा चैनल आपको कहीं नहीं मिलेगा जो आपको टोटल सिलेबस पढ़ा पाए, ठीक है। तो thanks for watching the video.